और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसी आठ upcoming bikes के बारे में जो इस साल 2020 में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों, ये bikes पहले ही लॉन्च हो जाती, लेकिन कोरोना वायरस के कारण इनका लॉन्च डिले हो रहा था, लेकिन अब फाइनली इनकी लॉन्च डेट्स आ गई हैं। तो पहले नंबर पर आती है होंडा सी बी 150R। दोस्तों, ये बाइक दिखने में एकदम क्लासी सी लगती है, काफ़ी बढ़िया मस्कुलर लुक ये बाइक आपको देती है। इसके सामने आपको राउंड शेप्ड एलईडी हेडलैम्प मिलता है, जैसा कि आपने हस्कवर्ना में देखा होगा, उसी से मिलता जुलता हेडलैम्प इसमें आपको मिलता है। और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और चारों ही इंडिकेटर्स इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे, जो इस बाइक के लिए बेस्ट इन सेगमेंट रहेंगे। दोस्तों, अगर कंफर्ट की बात करें तो इसमें आपको यूनिबॉडी सिंगल सीट मिलेगी, जो कि काफ़ी स्पेसफुल भी है और आपका सिटिंग पोस्चर भी इसमें अपराइट रहेगा, तो आपको किसी भी तरह का बैक पेन नहीं होगा। इसलिए आप आराम से तीन से चार घंटे की राइड इस बाइक पर कर पाओगे। बाकी सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा। यहाँ पर आपको यूएसडी फोक्स दिख रहे होंगे, लेकिन जब ये बाइक Indian market में आएगी तो price कटिंग करने के लिए इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन लगाया जाएगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। दोस्तों, इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसमें आपको फुली डिजिटल मिलेगा, जो देखने में भी काफ़ी बढ़िया है और आपको सारे बेसिक फीचर्स इस कंसोल में मिल जाएंगे। इंजन डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 149 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled F I D O H C engine, जिसका मैक्सिमम पावर होगा 20 बी एच पी का और मैक्सिमम टॉर्क होगा 18 न्यूटन मीटर का और नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 मिलेंगे। दोस्तों, price की बात करें तो इसका एक्सपेक्टेड price है एक लाख तीस हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली और सितंबर एंड तक होंडा अपनी C B one fifty R को Indian market में लॉन्च कर देगी। बाकी आप कमेंट करके बताओ कि आपको Honda C B one fifty R कैसी लगती है। दूसरे नंबर पर आती है Yamaha X S R one fifty five. दोस्तों, इस बाइक का ना काफ़ी लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि ये बाइक एक एंटी क्रूज़र बाइक में आती है, जिसकी वजह से इसका जो लुक्स है वो काफ़ी प्रीमियम स्टाइल इस बाइक को देता है। दोस्तों, इसके सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलती है जो कि काफ़ी ब्राइट है और पीछे आपको राउंड शेप्ड में एलईडी टेल लाइट मिलती है, जो देखने में भी काफ़ी स्टाइलिश लगती है। और हर बार की तरह इस बाइक में भी आपको बल्ब इंडिकेटर्स मिलेंगे, क्योंकि यामाहा का हमेशा से मोटिव रहा है कि वो अपनी स्मॉल सेगमेंट bikes में बल्ब इंडिकेटर्स ही देते हैं। दोस्तों, सीट इसमें आपको काफ़ी कंफर्टेबल और स्पेसफुल मिल जाती है और इसका सिटिंग पोस्चर भी स्ट्रेट और रिलैक्स्ड है, तो आपको किसी भी तरह का बैक पेन नहीं होगा। और इसमें आपको राउंड शेप्ड में डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलता है, जो एकदम यूनिक और प्रीमियम स्टाइल इस बाइक को देता है। और इस कंसोल में आपको सारे बेसिक फीचर्स भी मिल जाएंगे। दोस्तों, सस्पेंशन की बात करें तो सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा। यूएसडी फोक्स इस बाइक में आपको नहीं मिलेंगे क्योंकि price कटिंग करने के लिए यामाहा कंपनी इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देगी और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 155 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled F I B S six engine, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करेगा 19.3 बी एच पी का और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करेगा 16 न्यूटन मीटर का। और आपकी सेफ्टी के लिए इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा और पीछे आपको आरएलपी सेंसर भी मिल सकता है। दोस्तों, इसका एक्सपेक्टेड price है एक लाख चालीस हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली और सितंबर में इसकी प्री बुकिंग स्टार्ट होगी और अक्टूबर में ये बाइक Indian market में लॉन्च हो जाएगी। तीसरे नंबर की अपकमिंग बाइक है जोंटेस की तरफ से आने वाली यू वन ट्वेंटी फाइव. जैसे कि आप सभी को पता होगा कि Indian market में न्यू न्यू कंपनीज आ रही हैं, तो ये भी उनमें से एक है जो इस साल इस बाइक को उतारने वाली है। दोस्तों, इसका सामने का डिज़ाइन एकदम यूनिक और प्रीमियम है जो शायद ही आपको और दूसरी बाइक में देखने को नहीं मिलेगा। इसके सामने आपको दो एलईडी हेडलाइट मिलती है जो काफ़ी एग्रेसिव लुक इस बाइक को देती है और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और चारों ही इंडिकेटर्स इसमें आपको एलईडीज मिलेंगे। दोस्तों, इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसमें आपको फुली डिजिटल मिलेगा जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। दोस्तों, कंफर्टेबिलिटी के मामले में ये बाइक काफ़ी तगड़ी है। इसमें आपको स्प्लिटेड सीट मिलती है जिसकी cushioning up to the mark है और इसमें आपको सिंगल पाइप्ड हैंडल मिलेगा जिसके कारण आपका सिटिंग पोस्चर अपराइट होगा और आपको किसी भी तरह का बैक पेन और शोल्डर पेन नहीं होगा। इसके सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। बाकी अगर बात करी जाए इंजन स्पेक्स की तो इसमें आपको मिलता है 124.5 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled D O H C B S six engine जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करता है 12.2 बी एच पी और मैक्स टॉर्क जनरेट करता है 10 न्यूटन मीटर का। बाकी अगर ब्रेकिंग की बात करें तो इसमें आपको डुअल डिस्क मिलेगा और सिंगल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक Indian market में लॉन्च होगी। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसका एक्सपेक्टेड price है एक लाख दस हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली और फेस्टिवल सीजन में ये बाइक Indian market में लॉन्च हो जाएगी। फोर्थ नंबर पर आती है एप्रिलिया आर एस वन फिफ्टी। दोस्तों, ये बाइक एप्रिलिया बहुत पहले ही लॉन्च कर देती, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इसका लॉन्च डिले हो गया था, लेकिन अब बहुत ही जल्द ये बाइक Indian market में आने वाली है। दोस्तों, लुक्स इस बाइक का काफ़ी तगड़ा है। ये एक फुल फेड बाइक है जो इस सेगमेंट में Yamaha R one five version three को काफ़ी तगड़ा मुकाबला देगी, क्योंकि हर एंगल से ये बाइक एक स्पोर्टी अपीयरेंस शो करती है। इसके फ्रंट में आपको ट्रिपल हेलोजन हेडलैम्प मिलता है और कॉर्नर्स पर एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं, जो इस बाइक को एक प्रीमियम लुक देते हैं। और रेयर में आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स नहीं मिलेंगे, इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर्स मिलेंगे। बाकी राइडिंग पोस्चर इस बाइक का थोड़ा एग्रेसिव है, तो हो सकता है कि तीन चार घंटे की राइड के बाद आपको बैक पेन होने लगेगा, लेकिन राइडर और पिलियन सीट दोनों का ही कंफर्ट बेस्ट इन क्लास है। दोस्तों, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन भी मिल सकता है या फिर कंपनी price कटिंग करने के लिए टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देगी, इसलिए मैं इस मामले में 100% श्योर नहीं हूँ, लेकिन पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। दोस्तों 149.5 सीसी का इंजन इसमें लगाया गया है, जिसका पावर है 18 bhp और टॉर्क है 14 न्यूटन मीटर का। तो 150 सीसी के हिसाब से काफ़ी बढ़िया पावर इसमें मिल जाती है। बाकी ये बाइक नवंबर एंड में लॉन्च होने वाली है और इसका एक्सपेक्टेड price रहेगा एक लाख पैंतालीस हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली। बाकी आप कमेंट करके बताओ कि अगर ये बाइक Indian market में लॉन्च होती है तो आप इसको लेना पसंद करोगे कि नहीं। फिफ्थ नंबर की अपकमिंग बाइक है हस्कवर्ना स्वाट पिलियन 200 और विट पिलियन 200। दोस्तों, इस साल हस्कवर्ना की 250 सीसी सेगमेंट में काफ़ी बढ़िया सेल्स हुई है और एक तरीके से ये भी कह सकते हैं कि KTM Duke 250 से ज़्यादा हस्कवर्ना 250 की सेलिंग्स हुई है। और अब कंपनी ने कंफर्म प्लान बना लिया है कि वो 200 सीसी सेगमेंट में भी हस्कवर्ना को Indian market में उतारेंगे और इसकी टेस्ट ड्राइव लेते समय इसको स्पॉट भी किया है, तो इसका मतलब ये बाइक बहुत ही जल्द लॉन्च हो जाएगी। दोस्तों, गाड़ी का looks and design total 250 CC से सिमिलर रहेगा। बाकी न्यू कलर्स के ऑप्शन आपको 200 सीसी सेगमेंट में देखने को ज़रूर मिलेंगे। बाकी आपको सेम फ्रंट में राउंड एलईडी हेडलाइट मिलेगा और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी। और सीट कंफर्ट भी इस बाइक का काफ़ी बढ़िया है और आपका सिटिंग पोस्चर भी इसमें एकदम रिलैक्स्ड रहेगा। बाकी सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। और ब्रेकिंग की बात करें तो इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस मिलेगा। बाकी इंजन इसमें आपको मिलता है 199.5 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled F I D O H C engine, जिसका मैक्सिमम पावर रहेगा 25 bhp और मैक्सिमम टॉर्क रहेगा 19.3 न्यूटन मीटर का। बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसका एक्सपेक्टेड price होगा एक लाख साठ हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली और आने वाले दो से तीन महीनों में हस्कवर्ना अपनी 200 सीसी की बाइक को Indian market में लॉन्च कर देगी। बाकी आप कमेंट करके बताओ कि अगर हस्कवर्ना 200 लॉन्च होती है तो आप लेना पसंद करोगे कि नहीं। सिक्स्थ नंबर पर है यामाहा एम टी ज़ीरो थ्री। दोस्तों, इस बाइक का फ़ैन बेस एकदम अलग लेवल पर है, क्योंकि 300 सीसी में आपको ट्विन सिलेंडर इंजन मिलता है, जिसका मतलब काफ़ी बढ़िया पावर इस बाइक में आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, लुक्स इस बाइक का एक नेकेड सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी प्रीमियम है और इसके जो टैंक एक्सटेंशंस हैं वो भी इस बाइक को काफ़ी बढ़िया लुक देते हैं। दोस्तों, फ्रंट में आपको मॉन्स्टर डिज़ाइन में हेडलैम्प सेटअप मिलता है, जैसे कि आपको एम टी फिफ्टीन में देखने को मिलता है, लेकिन इस बाइक में एल ई डी डी आर एल्स का साइज़ छोटा और शार्प कर दिया है, जिससे बाइक काफ़ी एग्रेसिव लुक देती है और सेंटर में आपको प्रोजेक्टर बल्ब मिलता है। बाकी पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और चारों इंडिकेटर्स इसमें आपको एलईडीज मिलेंगे। बाकी इंजन इसमें आपको मिलेगा 321 सीसी का twin cylinder liquid cooled four stroke four valve D O H C engine, जो मैक्स पावर देगा 42 bhp का और मैक्सिमम टॉर्क देगा 30 न्यूटन मीटर का। बाकी दोस्तों, एम टी ज़ीरो थ्री के आने से के टी एम ड्यूक 390 और बजाज डोमिनार 400 को तगड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। और अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इसका एक्सपेक्टेड price है दो लाख पचास हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली और नवंबर एंड में ये बाइक शोरूम डीलर्स तक पहुंच जाएगी। बाकी वो लोग कमेंट ज़रूर करना जो बेसब्री से एम टी थ्री हंड्रेड का इंतज़ार कर रहे हैं। सेवन्थ नंबर पर है Kawasaki Ninja Z X two fifty R. दोस्तों, इस बार कावासाकी 250 सीसी सेगमेंट में काफ़ी बढ़िया बाइक Indian market में लेकर आ रहा है, जिसका लुक्स भी ना एकदम धांसू है और पावर भी इसमें आपको 400 सीसी के जैसा देखने को मिलता है। दोस्तों, फुल फेयरिंग में ये बाइक आएगी। बाकी लुक्स और डिज़ाइन इस बाइक में आपको काफ़ी गजब का देखने को मिलता है। पहली नज़र में ही ये बाइक आपको पसंद आ जाएगी। सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलती है, जिसका फ्रंट डिज़ाइन इस बाइक को एक एग्रेसिव फील देता है और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है। बाकी इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसमें आपको डिजिटल और एनालॉग का मिलता है, जिसमें एनालॉग मीटर में आपको आरपीएम मिल जाता है और डिजिटल मीटर में आपको स्पीडोमीटर, टैकोमीटर जैसे सारे बेसिक फीचर्स मिल जाते हैं। सीट कंफर्ट भी इस बाइक का काफ़ी बढ़िया रहेगा। राइडर और पिलियन सीट दोनों ही अच्छी खासी स्पेसफुल है, तो आप लॉन्ग टाइम राइड भी इस बाइक पर आराम से कर सकते हो। सस्पेंशन की बात करें तो सामने आपको 45 mm USD fork suspension मिलता है और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। बाकी इंजन इसमें आपको मिलता है 249.8 सीसी का four cylinder B S six engine, जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करेगा 51 bhp का और मैक्स टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 23 न्यूटन मीटर का। दोस्तों, 51 bhp बहुत ज़्यादा पावर होती है एक 250 सीसी की बाइक के हिसाब से। अगर आप में से किसी ने आर एस टू चलाई है तो उसमें भी 24 bhp का पावर मिलता है, लेकिन इस बाइक में वो पावर डबल हो जाती है। तो जिन लोगों को पावर पसंद है उनके लिए ये बाइक परफेक्ट रहेगी। बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसका एक्सपेक्टेड price है तीन लाख पच्चीस हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली और अक्टूबर मंथ में ये बाइक 100 परसेंट लॉन्च हो जाएगी। बाकी आप कमेंट करके बताओ कि आपको Kawasaki Ninja Z X two fifty R का लुक्स कैसा लगता है। आठवें नंबर की अपकमिंग बाइक है Honda C B R two fifty R R. दोस्तों, इस बाइक का लुक काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है क्योंकि 250 सीसी सेगमेंट में आपको कुछ ही ऐसी फुली फेड bikes मिलती है जो आपका पैसा अदा कर देती है। अभी का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा पुराना है और अब उसमें इतना मज़ा भी नहीं आता, लेकिन इस वाली बाइक का अंदाज़ एकदम अलग है। सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलती है और उसी के ऊपर आपको एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है। बाकी दोस्तों, लुक्स के मामले में ये बाइक आपको कहीं से कहीं तक निराश नहीं करेगी। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसमें आपको मिलता है, जिसमें आपको सारे बेसिक फीचर्स तो मिलते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ इसमें आपको तीन राइडिंग मोड्स भी मिल जाते हैं। पहला कंफर्ट, दूसरा स्पोर्ट्स और तीसरा स्पोर्ट्स प्लस। तो ऐसे ही कुछ प्रीमियम फीचर्स के साथ ये बाइक Indian market में आएगी। सामने आपको अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। बात करें ब्रेकिंग की तो इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस मिलेगा और इसमें आपको सुपर मोटो मोड मिलेगा, जिससे आप एबीएस को टर्न ऑफ और टर्न ऑन भी कर सकते हो। बाकी इंजन स्पेक्स की बात करी जाए तो इसमें आपको मिलता है 249.7 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled BS6 engine, जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करता है 37 bhp का और मैक्स टॉर्क प्रोड्यूस करता है 30 न्यूटन मीटर का। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो इसका एक्सपेक्टेड price है दो लाख चालीस हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली और दिसंबर स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म्ड Indian market में लॉन्च हो जाएगी। बाकी दोस्तों, आप कमेंट करके बताना कि आपको Honda C B R two fifty R R का लुक्स कैसा लगा। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो उसको भी सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज़ाना ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। और अगर आपको कुछ डाउट है किसी भी बाइक से रिलेटेड में तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स पर पूछ सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर आपको मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम शो हो रहा होगा, तो आप जाओ वहाँ पर ही मुझे जाकर फॉलो करो। और अगर आपको वहाँ पर भी कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.